hello friends, आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं, बच्चों में Fever क्यों आता है। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि हमारी बॉडी में या बच्चों की बॉडी में उनका खुद का एक डिफेंस मैकेनिज्म होता है या डिफेंस सिस्टम होता है। जब भी कोई भी बैक्टीरिया या वायरस हमारी बॉडी में या बच्चों की बॉडी में एंटर करता है तो बच्चों की बॉडी का जो डिफेंस मैकेनिज्म है वो एक्टिवेट हो जाती है और वो ऐसे केमिकल मीडिएटर्स रिलीज़ करती है जो बॉडी को उन बैक्टीरिया के अगेंस्ट में फाइट करने के लिए तैयार करती है। और जब ये केमिकल मीडिएटर्स बच्चों की बॉडी में निकलते हैं तो ये बॉडी का टेम्परेचर जो है वो लेवल बढ़ा देते हैं और जब ये लेवल बढ़ता है तो हमें Fever का एहसास होता है। तो फ्रेंड्स, हम जानेंगे कि इन Fever इस Fever को कैसे मेजर किया जाए। हम इस Fever को ओरली बाय डिजिटल थर्मोमीटर से मेजर कर सकते हैं, आर्म पिट में रख के मेजर कर सकते हैं, रेक्टल एरिया में रख के मेजर कर सकते हैं। जैसे कि Parents घर पे अगर मेजर करना चाहें तो सबसे अच्छा तरीका है वो आर्म पिट से टेम्परेचर मेजर करने का है। वो बहुत ही सेफ और है वो एक्यूरेट मेथड होता है। अगर Fever आया है तो उसका टाइम, उसकी टेम्परेचर क्या है उसका वो रिकॉर्ड हमें मेंटेन रखना है और वो टेम्परेचर ऑफ Fever जो है वो मेडिसिन से या रिस्पॉन्ड किया है या नहीं किया है वो हमें पता करना है। फ्रेंड्स, आइए हम जानते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं या क्या-क्या टेक्निक्स हैं वो हम यूज़ कर सकते हैं इस Fever को घर पे सबसाइड करने के लिए। सबसे पहले हम अगर Fever है तो हम उस बच्चे को कोल्ड स्पॉन्जिंग कर सकते हैं, कपड़े को गीला करके उसके बॉडी पे हम वो घुमा सकते हैं ताकि बच्चे का टेम्परेचर है वो कम हो जाए। अगर फिर भी टेम्परेचर कम नहीं हो रहा है तो हम सेकंड पैरासीटामोल जो ड्रग है ओवर द काउंटर अवेलेबल रहती है, वो ओवर द काउंटर ड्रग को लेके हम उसे यूज़ कर सकते हैं। Over the counter drug paracetamol की ड्रॉप के ऊपर या सिरप के ऊपर उसका डोजेस लिखा रहता है, तो एक बार देने के लिए या नाइट में जब भी आपका पीडियाट्रिशियन या किसी का कॉल नहीं लग रहा है तो आप उस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हो और साथ ही साथ वो अपने पीडियाट्रिशियन से अपॉइंटमेंट है वो फिक्स कर सकते हो। क्या टाइम है या क्या चीज़ें हैं या कौन से ऐसे रिस्क फैक्टर हैं जिसमें हमें वेट नहीं करना है। अगर आपके बच्चे को Fever के तीन दिन से ज़्यादा हो गए हैं, पैरासीटामोल को रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, आपका बच्चा है वो खाना कम खा रहा है, यूरिन आउटपुट कम हो गया है, बच्चे को Fever की वजह से सीजर आने लगे हैं या हिंदी में कहें तो ताड़ आने लगी है, अगर ऐसी सब चीज़ें हो रही है तो हमें घर पे इंतज़ार नहीं करना है, टाइम वेस्ट नहीं करना है और इमीडिएटली वो अपने पीडियाट्रिशियन को या नियर बाय हॉस्पिटल में जाके Treatment स्टार्ट करवाना है। Thank you.